लगातार कुछ कथित बाबाओं की फौज वो छोड़ी हुई है और वो कथित बाबाओं की फौज लगातार कहती है, घर वापसी करो, घर वापसी करो, तमाम लोग जो है वो सनातन में आ जाओ, हिंदू बन जाओ, तमाम बातें कही जा रही है। लेकिन इन सब के बीच में एक ट्रेंड निकल करके सामने आ रहा है। क्या ट्रेंड है? यह निकल करके सामने आ रहा है कि लगातार जो अपराधी पाए जाते हैं, कई अपराधी ऐसे मिल रहे हैं और जो सीरियस क्राइम कर रहे हैं, वो लोग हिंदू थे लेकिन मुसलमान बनकर के आखिरकार वो क्यों रह रहे थे या मुसलमान नाम का, मुसलमान आइडेंटिटी का सहारा आखिरकार उन्होंने क्यों लिया। एक खबर मैंने अभी हाल, हाल में आपको दिखाई थी किस तरह से चेन्नई के अंदर रह करके राम मंदिर को उड़ाने की धमकी देने वाला वो हिंदू था और उसने मुसलमान नाम अपना बता करके धमकी दी थी। अब एक और खबर सामने आई है, एक और खबर सामने आई है। खबर आप देखिए, झांसी में फर्जी सीबीआई अफसर अधिकार अफसर गिरफ्तार। झांसी के अंदर कोई दरोगा, कोई सिपाही नहीं, बल्कि फर्जी सीबीआई का अफसर बनकर के रह रहा था और इसको गिरफ्तार किया गया है। अब हिंदू था, मुस्लिमी, मुसलमान, मुस्लिम बनकर के रह रहा था, नमाज नहीं पढ़ने पर हुआ खुलासा, एसपी बोले 50 को ठगने का था टारगेट। अब ये कौन सी वापसी हो रही है, कौन से घर वापसी हो रही, कौन से लोगों का क्या षड्यंत्र, क्या जो है वो गैंग, क्या ये पूरे प्रकरण के पीछे है कि आखिरकार जो है एक व्यक्ति पकड़ा जाता है, वो कहता है कि राम मंदिर को उड़ा देंगे, दिल्ली के अंदर जो है वो एक मेट्रो स्टेशन को उड़ा देंगे, और वो व्यक्ति मिलता है हिंदू, नाम मुसलमान बनकर के वो टारगेट जो है वो करता है। लेकिन यहां पर अब दूसरा देखिए, तीसरा देखिए, और इसी तरह से बुर्का पहन करके कई बार हमने खबर दिखाई है आपको कि बुर्का पहन करके कुछ लोग जो है वो कहीं पर कुछ गुंडागर्दी कर रहे होते हैं, किसी लड़की को छेड़ रहे होते हैं, कोई नकली दाढ़ी लगा करके कर रहा होता है। ये सबके पीछे आखिरकार है कौन? लेकिन देखिए मैं आपको दिखाता हूं, ये इस व्यक्ति के पास में फर्जी आधार कार्ड और फर्जी पैन कार्ड। अब देखिए कितनी सारी चीजें जो है ये लोग बना करके चलते हैं। ये फर्जी आधार कार्ड इसके पास में मिला है और ये फर्जी जो है वो पैन कार्ड इसके पास में मिला है। और सीबीआई का अधिकारी जो है वो अपने आप को बताता था कि सीबीआई का अधिकारी है और नई ड्यूटी हुई है। मैं आपको दिखाता हूं क्या कुछ इस खबर में है। पुलिस के अनुसार आरोपी बलराज, बलराज इसका असली नाम है, 43 साल इसकी उम्र है, राजस्थान के भरतपुर नगला लोधा का रहने वाला है। वह 7 दिन पहले ही झांसी आया था। यहां पुलिया नंबर 9 पानी की टंकी के पास रहने वाले इरफान अहमद के घर पहुंचा। और यह अच्छा हो इरफान अहमद साहब का, उनके घर पर यह पहुंचा था। उसने खुद को मध्य प्रदेश के जबलपुर निवासी बताया था, कहा था कि मैं सीबीआई का अफसर हूं और यहां नई भर्ती कराने के लिए आया हूं, इसीलिए इरफान ने उसे किराए का कमरा दिया था।
अब सोचिए, ये तो इरफान साहब की जो है वो समझदारी थी कि वो बच गया, वरना ना जाने ये कहीं और पकड़ा जाता। ये तो इरफान ने पकड़वाया है, अगर ये कहीं और पकड़ा जाता तो फिर इरफान का घर भी जो है वो हो सकता है कि बुलडोजर की चपेट में आ जाता और कहा जाता कि इरफान और इरफान के पास में और चार कागज जो है वो बता दिए जाते कि इरफान के पास में भी ये मिला, वो मिला, ये मिला, और इरफान और ये व्यक्ति जो है मिल करके ना जाने कौन सा जिहाद कर रहे थे। और इसी पर फिर डेढ़ घंटे, दो घंटे, पांच दिन, दस दिन, पंद्रह दिन, कितनी लंबी बहस हो सकती थी, आप कल्पना नहीं कर सकते हैं। लेकिन खैर, अब इसकी पहचान हुई है। नमाज नहीं पढ़ने पर भेद खुला है। अब इरफान जो है वो एक मुसलमान था, उसको मालूम था कि कम से कम कोई व्यक्ति है तो वो नमाज पढ़ेगा, मुस्लिम व्यक्ति है। चलिए मान लिया कि वो रोजाना हो सकता है कि नमाज नहीं भी पढ़े, लेकिन हो सकता है कि वो जुमे की नमाज पढ़े, कभी तो वो नमाज पढ़ता हुआ दिखाई दे, लेकिन नहीं पढ़ा और नमाज की वजह से जो है इसको पकड़ा गया। नया किराएदार होने की वजह से इरफान का परिवार बलराज पर नजर रखे हुए था। बलराज ने भी एक दिन, एक दिन भी नमाज नहीं पढ़ा। तब इरफान ने कहा कि तुम कैसे मुसलमान हो, कोई भी गतिविधि तुम्हारी मुसलमान, मुस्लिम जैसी नहीं है। उसके बाद में आरोपी वाहिद नाम का आधार कार्ड, पैन कार्ड व सीबीआई के दस्तावेज दिखाने लगा। शक होने पर इरफान ने पड़ोस में रहने वाले एक वकील को बुला लिया। इरफान ने कहा कि ना तुम नमाज पढ़ते हो, ना तुम्हारा कोई चाल चलन जो है वो मुसलमान जैसा है, तुम कैसे मुसलमान? इसने अपना वो कारीगरी दिखाई कि देखिए मेरे पास तो आधार कार्ड है, पैन कार्ड है, सीबीआई के दस्तावेज है। इरफान ने फिर एक वकील को बुला लिया जो पड़ोस में रहता था और पूरा खेल का जो पर्दाफाश हो गया। नेपाल सिंह एसपी ग्रामीण ने कहा है कि ये शख्स लोगों को सीबीआई की भर्ती बता करके, बताकर क्या उद्देश्य लेकर के आया था, इसकी पूछताछ जारी है। अभी किन लोगों को भर्ती कर रहा था, 300 लोगों को पकड़ने का टारगेट जो है यहां पर बता रहे हैं कि 300 लोग जो है उनको ठगने का टारगेट था। आगे देखिए खबर में आप, 300 लोगों को ज्वाइनिंग फॉर्म दे चुका था। एसपी ग्रामीण नेपाल सिंह का कहना है कि शुरुआती जांच में बलराज सिंह ने बताया है कि उसे भर्ती के नाम पर 50 लोगों को अपने जाल में फंसाना था। इसके लिए 300 लोगों को ज्वाइनिंग फॉर्म भी दे चुका था। वह कितनों से संपर्क में था, कितने पैसे लिए, इन सब सवालों के की पूछताछ अभी हमारी जारी है। उसके पास से क्राइम ब्यूरो इन्वेस्टिगेशन ट्रस्ट की दो डायरी, एक बुकलेट, एक व्हीकल टैग, फर्जी आधार कार्ड, पैन कार्ड, एक पेन ड्राइव, मोबाइल बरामद हुआ है। पुलिस की जांच में अभी स्पष्ट नहीं हो पाया है कि वह अकेले काम करता था या गिरोह बना करके इस फ्रॉड को अंजाम दे रहा था। तो पुलिस जो है वो अब जांच पड़ताल करेगी, लेकिन जरा देखिए क्या जो है वो पूरा कनेक्शन निकल करके सामने आता है और किस तरह से जो है वो चीजें निकल करके सामने आती है।
कि एक तरफ व्हाट्सएप के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर और मेन स्ट्रीम मीडिया के अंदर खुलेआम कुछ बाबा कहते हैं हम घर वापसी करवा रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, लेकिन क्या कोई इस ट्रेंड को तलाश करने की कोशिश करेगा कि कौन से लोग हैं जो लगातार मुस्लिम बन करके अपराध करते हैं, जो लगातार मुसलमान बन करके किसी को ठगने का, किसी को चोट पहुंचाने का काम करते हैं, और इनके पीछे इनकी वजह क्या है? क्या समाज के अंदर कोई ऐसा कोई क्रोनोलॉजी लोगों को हाथ लगी है कि कोई मुसलमान बन करके कोई अगर अपराध कर दोगे तो तुम्हारा कुछ नहीं होगा और, और कोई फंस जाएगा? क्या कोई मुस्लिमान मुस्लिम समुदाय के प्रति, समाज के प्रति एक और बड़े लेवल पर जो है लोगों के अंदर एक नफरत पैदा करने का कोई ये जरिया है? ये कई सारे सवाल हैं। तो बहरहाल यहां पर जो है वो पुलिस की दाद देनी होगी और सबसे बड़ी दाद जो है वो इरफान की है कि उसने समय रहते ऐसे ठग को, ऐसे जो है वो अपराधी को पकड़ लिया और ऐसे अपराधी को पहचानने का काम किया, वरना ना जाने कहां से कहां पर जो है वो फिर कौन सी खबर सामने आती। तो बहरहाल इस खबर को शेयर कीजिए। आप क्या सोचते समझते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके अपनी राय मुझे जरूर दीजिए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है घंटी उसको जरूर दबाइए ताकि जैसे कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले तुरंत आपको मिल सके। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।